इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Renpholog Tablet एक ऐसा न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है जिसका इस्तेमाल क्रोनिक किडनी रोग के इलाज में किया जाता है। यह रक्त में यूरिया के स्तर को कम करता है और किडनी की बीमारी को बढ़ने से रोकने में मदद करता है। इस तरह यह लंबी अवधि के डायलिसिस से गुजरने के जोखिम में देरी करता है। Renpholog Tablet को भोजन के साथ या बिना भोजन के मुंह से लिया जाना है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे सटीक खुराक और अवधि में लें। लो प्रोटीन आहार के साथ इसे लेने से दवा का अधिकतम लाभ मिल सकता है। सुनिश्चित करें कि आप इलाज के दौरान पर्याप्त कैलोरी का सेवन बनाए रखें। जब आप इस दवा का सेवन कर रहे हैं तो डॉक्टर सीरम कैल्शियम लेवल की नियमित निगरानी करने की सलाह दे सकता है। यह दवा आमतौर पर बिना किसी सामान्य साइड इफेक्ट के अच्छी तरह सहन हो जाती है। अपने शरीर पर दवा के प्रभाव का मूल्यांकन करने के लिए डॉक्टर से नियमित परामर्श लेते रहें। यदि आप अन्य स्वास्थ्य समस्याओं के लिए कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो Renpholog Tablet लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।